आज जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो आज 18 तारीख है, कल 17 तारीख थी। कल bharat के प्रधानमंत्री और ग्लोबली रिकॉग्नाइज्ड एक लीडर का जन्मदिन था। तमाम बड़े बड़े देशों के अध्यक्षों ने, यानी कि पीएम ने, प्रेसिडेंट ने, इन लोगों ने hindi में मोदी जी को बधाई दी। कुछ ने वीडियो बनाकर, कुछ ने ट्वीट करके अपने खुशी व्यक्त की और ये जताया कि हमारी दोस्ती बनी रहे और india के साथ भविष्य में काम करेंगे। bharat में क्या हो रहा था? bharat में bharat के ही लोग, एक छोटी सी आबादी, बहुत बड़ी आबादी नहीं, एक छोटी सी आबादी ये ट्रेंड कराने में लगी हुई थी, ये देश का माहौल बनाने में लगी हुई थी कि bharat में तो बेरोजगारी बढ़ गई है और आज की तारीख 17 सितंबर को बेरोजगारी दिवस के तौर पे मनाना चाहिए, national unemployment day के तौर पे। अब मैं भी इससे सहमत हूँ, मनाना तो चाहिए, कैसे नहीं मनाना चाहिए। और जो लोग ये करा रहे थे, जो लोग ये ट्रेंड करा रहे थे, जो जो बिके हुए जो लोग थे, जो कुछ कुछ रुपए के लिए ट्वीट्स करते हैं, तो जाहिर सी बात है एक चीज़ तो समझ में आ ही जानी चाहिए इनकी इन हरकतों से कि बेरोजगारी तो देश में बहुत चरम सीमा पे है। कैसे कैसे लोग बेरोजगार हैं? कांग्रेस पार्टी, पप्पू विथ परिवार, पप्पू विथ फैमिली बेरोजगार है, पूरी पूरी बेरोजगार है। लेकिन अगर उनकी संपत्ति देख लेंगे तो मुझे नहीं लगता कि उनके पूरे इतिहास में भी प्राइम मिनिस्टर या किसी भी मिनिस्टर की सैलरी इतनी रही होगी कि इतनी संपत्ति खड़ी कर ली। लेकिन उसके बाद भी बेरोजगारी का रोना वो लोग रो रहे हैं। और उन्होंने क्या ऐसा कर दिया, उन्होंने अभी तक नहीं बताया जिससे बेरोजगारी खत्म होगी, जबकि इंदिरा गांधी का नारा था कि गरीबी हटाओ, था नारा शायद, लेकिन उनका सबसे ज़्यादा टेन्योर चलने के बाद, उनका मतलब इंदिरा गांधी की बात नहीं कर रहा हूँ, गांधी परिवार, कांग्रेस का सबसे ज़्यादा टेन्योर चलने के बाद भी अगर देश में इतने ज़्यादा गरीब हैं, बहुत बड़ी आबादी में हैं और यूथ इतना बड़ा है अनस्किल्ड, तो इन लोगों को तो मुंह छुपा के घर में ही बैठना चाहिए कम से कम, कि जब अपनी बारी थी तो कुछ किया नहीं और अगले को ब्लेम कर रहे हैं। अगले ने क्या किया उसके पे भी आऊँगा मैं, उसको भी मैं पूरी क्लीन चिट नहीं दे रहा हूँ, लेकिन बात करनी तो ज़रूरी है। फिर आते हैं वो लोग जो स्टेट लेवल पे कराने की कोशिश करते हैं, जैसे समाजवादी पार्टी, बसपा। अब बेरोज़गारी का लेवल तो इनका भी बहुत ज़्यादा है, बहुत बुरा हारे थे ये लोग भी, बहुत बुरा हारे थे, महागठबंधन करके भी बहुत भयंकर हार हुई थी। और इनके जो बच्चे हैं, जो समर्थक, जो लाल टोपी पहन के घूमते हैं और जो बात बात पे प्रोटेस्ट करते हैं, तो उनसे भी मैं कहना यही चाहूँगा कि आपने क्या कभी अपने अध्यक्ष से पूछा कि उनके पाँच साल के ड्यूरेशन में, उससे पहले जब उनके पिताजी का ड्यूरेशन चल रहा था और मायावती का जब चल रहा था, तो क्या कभी ये लोग अपने अध्यक्षों से पूछते हैं कि आपने अपने स्टेट में ऐसा क्या काम करके गए आप बिल्डिंगें खड़ी करने के अलावा, जो कि लोग बहुत गिनाते हैं, उसके पीछे की कहानियाँ होंगी और उसके भी पीछे के करप्शन होंगे। जो रिवर फ्रंट का करप्शन अभी निकल के आया था कि छः हज़ार करोड़ के आसपास का था कुछ, तो उस पर जांच होगी, बात की बात है। लेकिन आपने क्या कभी पूछा कि आप जो जात पात के मुद्दे पे वोट बैंक बना के सत्ता में आए थे, जो आप विदेश से पढ़ के आए थे, उसका इस्तेमाल करते हुए यूथ की स्किल डेवलपमेंट के लिए, यूथ को नौकरी के लिए ऐसा क्या करके आप गए? क्यों नहीं वो कभी कोई गिनाता है? कोई सपा वाला क्यों नहीं ये गिनाता है कि अखिलेश यादव ने ये किया और योगी ये कर रहे हैं? जिससे नौकरियां बढ़ रही थी वो अखिलेश यादव ने किया और जिससे नौकरियां चली गई वो योगी ने किया। ये भी कंपैरिजन करना चाहिए ना। खैर, तो बेरोज़गार तो हैं लोग। हर पार्टी जो आज सत्रह तारीख को ये राग अलाप रही थी कि सत्रह तारीख को national unemployment day घोषित कर देना चाहिए वगैरह वगैरह, तो शायद वो अपनी ही बात कर रहे थे। और रही बात उन जेन्युइन बेरोज़गारों की, मैं उनसे ये पूछना चाहता हूँ कि जब मोदी जी ये कह रहे थे, अब मोदी जी पे आ ही जाते हैं कि उन्होंने क्या किया बेरोज़गारी मिटाने के लिए, और वो नारा जो दो करोड़ नौकरी वाला था वो तो पूरा मैनिपुलेटेड एजेंडा था। उन्होंने अपनी रैली में, आप कभी यूट्यूब पर ढूंढ लीजिएगा, उन्होंने रैली में सिर्फ यही कहा था कि कांग्रेस ने ऐसा कहा था दो हज़ार नौ के शायद आसपास कि हम एक करोड़ नौकरियां देंगे। डाटा भी एक ही करोड़ वाला था, अगर मैनिपुलेट भी करना था तो देख के करते। खैर, और उसको इस तरीके से मिस इंटरप्रेट किया गया कि मोदी ने कहा था अपने मैनिफेस्टो में, जबकि उनके मैनिफेस्टो भी उठा के पढ़ लो उसमें भी नहीं मिलेगा। मोदी ने कभी नहीं कहा कि मैं हर साल दो करोड़ नौकरियां दूंगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है देने की। लेकिन अगर अगला आपको ऐसी ऐसी स्कीम्स के जरिए, जैसे कि उन्होंने कहा था, उनके मुंह से आप सुन सकते हैं, मेरे शब्द नहीं है, मैंने आ, किसी पार्टी का फेवर करने के लिए मैंने अपने कोई आ, एजेंडा प्लान या टेक्निकल टर्म्स या कुछ ऐसा स्कीम नहीं पैदा कर दी कि मैं उनका बचाव कर सकूं, मुझे कोई मतलब नहीं। आप उनके मुंह से सुन सकते हैं, उन्होंने अपने मुंह से कहा था बहुत बड़े स्टेज पे कि मुद्रा योजना के तहत चार करोड़ से ज़्यादा लोगों ने लोन लिया था, कि यहाँ पर कोलेटरल फ्री मिल जाता है, सिक्योरिटी के बिना लोन मिल जाता है, तो व्यापार करने के लिए क्राइटेरिया है, अब व्यापार करने के लिए ही लेंगे। तो अगर चार करोड़ से ज़्यादा लोगों ने लोन लिया व्यापार करने के लिए छोटा मोटा, तो शायद हर एक व्यापार करने वाला व्यक्ति एक दो तीन चार दस कुछ लोगों को रखेगा, तो चार करोड़ तो ऐसे ही डाटा आ गया। अब उन चार करोड़ों ने अगर दो भी रखे होंगे तो आठ करोड़ से ज़्यादा लोग तो ऐसे ही हो गए।
मुझे लग रहा है कि ये इतना डाटा काफ़ी है। और मुझे ये समझ में नहीं आता कि जब आप पूरी दुनिया के जो बड़ी बड़ी इंस्टीट्यूशंस होती हैं, जो वो डाटा ये शो करती हैं कि bharat में, आप नेट पर देख सकते हैं, मैं मैं इनफैक्ट अपना सर्च किया वो डाटा भी नहीं आपको दिखाऊंगा क्योंकि आपके ऊपर मैं ये छोड़ रहा हूँ। आप ये देखिए कि एक कोई बहुत बड़ा इंस्टीट्यूशन था, उसने शो किया था कि मोर देन 90% इंजीनियर्स bharat के अनस्किल्ड हैं, अनएम्प्लॉयबल हैं, उनको रखा नहीं जा सकता किसी भी नौकरी पे। ऐसा क्यों? और फिर आप रोज़गार के लिए रोते हैं। हर वो व्यक्ति जो नौकरी मांगना चाहता है, जो नौकरी करना चाहता है, वो किस चीज़ की नौकरी करना चाहता है, पहले उसने ये सोचा है कि अगर वो किसी कंपनी में जाएगा डिग्री लेके और एक बार भी अगर वो ये सोच ले कि मुझे करना क्या आता है, उस कंपनी में मैं कर क्या सकता हूँ, जिस पोस्ट के लिए जा रहा हूँ क्या वो टास्क परफॉर्म कर सकता हूँ, क्या मुझे आता है। अगर एक बार खुद से सवाल पूछ लोगे तो शायद रिज्यूमे लेके उस कंपनी में घुसोगे नहीं, पहली चीज़। दूसरी चीज़, लाखों रुपए खर्च करके इंजीनियरिंग करता है अगला, एमबीए करता है, मतलब जो ढंग के कॉलेज से करता है वो, वरना तो कुछ हज़ार रुपए में हर चीज़ हर जगह की डिग्री मिल जाती है। लेकिन अगर आप लाखों रुपए करके बड़ी बड़ी डिग्रियां लेते हैं, एक्सपीरियंस लेते हैं, तो उसके बाद भी आपको या तो सरकारी नौकर बनने का मन करता है या तो प्राइवेट नौकर बनने का मन करता है। कभी एक बार ये ख्याल लाइए कि क्या परिवार ने इसलिए इतना पैसा खर्चा किया कि अल्टीमेटली आपको किसी का नौकर बनना है, जॉब के लिए भटकना है। इतनी बुद्धि नहीं है कि आप अपने बल पे जितने की नौकरी है, मान लो पचास हज़ार महीना, एक एवरेज बोल रहा हूँ, तो क्या आप अपने नॉलेज के दम पे जितना आपने अर्न किया है नॉलेज और जितना आपने एक्सपीरियंस किया है कॉलेज से पढ़ाई करके, क्या आप उससे पचास हज़ार महीना नहीं निकाल सकते अपना खुद का कुछ काम शुरू करके? इतनी भी एलिजिबिलिटी नहीं है आपकी, तो फिर आपको कोई बड़ा बिजनेस रखेगा ही क्यों? लेकिन जस्ट because अच्छा लगता है लोगों के बहकावे में आके एक फेक नैरेटिव चलाने में, आगा पीछा कुछ नहीं देखना, बस एक नैरेटिव चलाना है, उससे भी आपको नौकरी तो मिलनी नहीं है। टेम्पररी आपको हो सकता है कुछ पैसे आ जाएं ट्वीट्स, रीट्वीट्स या ट्वीट को ट्रेंड कराने के लिए, बस। आपकी स्थिति अभी भी वैसी ही है जैसी सत्रह तारीख से पहले थी। आज के लिए इतना ही। किसी को मेरी बात समझ में आ गई हो तो इस वीडियो को शेयर कर देना, लाइक कर देना, अपना पॉइंट ऑफ व्यू कमेंट में जरूर बताना कि आपकी क्या राय है इस मुद्दे पे। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।